नमस्कार दोस्तों, आज हम भगवद गीता के अध्याय 12 में तल्लीन करेंगे, एक ऐसा अध्याय जो भक्ति और समर्पण के मार्ग पर जोर देता है। इस अध्याय में भगवान कृष्ण एक सच्चे भक्त के गुणों और स्वयं को ईश्वर को समर्पित करने के पुरस्कारों पर गहन शिक्षा प्रदान करते हैं। अब मैं आपके चैनल के नाम को शामिल करते हुए भगवद गीता के अध्याय 12 से नैतिक पाठ का उदाहरण देने वाली एक कहानी साझा करता हूँ। एक समय की बात है, राधा नाम की एक भक्त भक्त थी, जो अपनी आध्यात्मिक साधना और परमात्मा के प्रति समर्पण के प्रति पूरी तरह समर्पित थी। राधा ने अपने दिन प्रार्थना, ध्यान और दूसरों की सेवा में डूबे हुए बिताए। वह परमात्मा के साथ गहरे संबंध का अनुभव करना चाहती थी और अपने पथ पर मार्गदर्शन मांगती थी। एक दिन राधा का सामना एक बुद्धिमान ऋषि से हुआ जो आध्यात्मिक मामलों की गहरी समझ के लिए जाने जाते थे। वह विनम्रता के साथ उनके पास पहुंची और परमात्मा के साथ घनिष्ठ संबंध बनाने की इच्छा व्यक्त की। ऋषि गर्मजोशी से मुस्कुराए और राधा को एक मूल्यवान शिक्षा देने का फैसला किया। ऋषि ने राधा को समझाया कि सच्ची भक्ति केवल एक बाहरी अभिव्यक्ति नहीं है, बल्कि एक आंतरिक अवस्था है। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि भक्ति के मार्ग में अहंकार को त्यागना और विनम्रता, करुणा और अटूट विश्वास जैसे गुणों को विकसित करना शामिल है। ऋषि ने राधा को आश्वासन दिया कि इन गुणों को अपनाने से वह परमात्मा के साथ गहरा संबंध अनुभव करेगी। राधा ने ऋषि की शिक्षाओं को दिल से लगा लिया और अपने दैनिक जीवन में इन गुणों का अभ्यास करने के लिए खुद को समर्पित कर दिया। उन्होंने सभी प्राणियों के प्रति दया और करुणा दिखाते हुए विनम्रता के साथ सेवा के अपने कार्यों को अपनाया। उसने परमात्मा में अटूट विश्वास पैदा किया, यह विश्वास करते हुए कि उसके प्रयासों को पुरस्कृत किया जाएगा। समय के साथ राधा की भक्ति और समर्पण ने उनके जीवन को बदल दिया। उसने आंतरिक शांति और संतोष की गहरी भावना का अनुभव किया और परमात्मा के साथ उसका संबंध हर दिन मजबूत होता गया। राधा की भक्ति दूसरों के लिए प्रेरणा का स्रोत बन गई, क्योंकि उनके कार्यों और शब्दों में एक सच्चे भक्त के गुण झलकते थे। राधा की कहानी भगवद गीता के अध्याय 12 के नैतिक पाठ पर प्रकाश डालती है। ये हमारी आध्यात्मिक यात्रा में भक्ति, समर्पण और सद्गुणों के विकास के महत्व पर जोर देता है। राधा की तरह हम अटूट विश्वास, विनम्रता और करुणा विकसित करने का प्रयास कर सकते हैं, अंततः परमात्मा के साथ हमारे संबंध को गहरा कर सकते हैं। देखने के लिए धन्यवाद और मुझे उम्मीद है कि भगवद गीता के बारहवें अध्याय की इस समीक्षा ने आपको बहुमूल्य अंतर्दृष्टि प्रदान की है। देखने के लिए धन्यवाद और मुझे उम्मीद है कि भगवद गीता के बारहवें अध्याय की इस समीक्षा ने आपको बहुमूल्य अंतर्दृष्टि प्रदान की है। कल हम अध्याय तेरह के लिए फिर मिलेंगे। धन्यवाद।